हेलो गाइस, welcome back. और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस को ए पैच के थ्रू रूट कर सकते हो, जो कि एक नया rooting method है। इसी वीडियो में हम रूट करने वाले हैं मेरे पोको एफ वन को ए पैच के थ्रू। तो देखते हैं यहाँ पे क्या क्या फाइल की ज़रूरत पड़ेगी, कैसे रूट करना है, सभी मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। यहाँ पे पीसी की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर आप वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी ज़रूर से दबा देना। हम ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो रूट करने के लिए आपको जो है अपने डिवाइस की जो रोम है उसकी बूट आईएमजी फाइल चाहिए होगी, ठीक है ना। तो उसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, सेटिंग में जाना है, ठीक है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे अबाउट फ़ोन में जाना है और यहाँ पे देखना है आपको कि आपके फ़ोन में कौन सा वर्जन चल रहा है, किस रोम का चल रहा है। अगर स्टॉक रोम का चल रहा है तो उसकी बूट आईएमजी आपको लेनी होगी। अगर कोई कस्टम रोम चल रही है तो उसकी बूट आईएमजी लेनी होगी। जो भी वर्जन चल रहा है यहाँ पे उसकी बूट आईएमजी आप एक्सट्रैक्ट करके निकाल लो। उसके बाद में जो है एज you can see मैंने यहाँ पे ऑलरेडी निकाल रखी है। तो इसको हम इससे पैच करेंगे और उसके बाद में जो है पीसी से फ्लैश करने वाला है, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या करना है, हमको जाना है सिंपली ए पैच में। आपको ए पैच के एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पे जो है सिंपली आपको ऊपर आइकन में जाना है। इसका लिंक मैं जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है ना, लेटेस्ट वाला। यहाँ पे इस आइकन पे आपको क्लिक करना है सिंपली, ठीक है ना। और यहाँ पे सेलेक्ट इमेज टू पैच यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे बूट आईएमजी जहाँ पे भी आपने रखी है वहाँ पे ड्रैग करना है इसको, यहाँ पे बूट आईएमजी को सेलेक्ट कर देना, ठीक है ना। उसके बाद में ये जो है यहाँ पे सुपर की मांगेगा। सुपर की में आपको टोटल एट करेक्टर जो है ऐड करने होंगे यहाँ पे, फिर ये काम करेगा। और इस जो भी सुपर की आप रखोगे उसको याद रखना पड़ेगा, बाद में जो है रिबूट के बाद में ये मांगेगा तो उसके बाद में हमको यहाँ पे जो है एंटर करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे नंबर और करेक्टर दोनों मिक्स रहेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सिंपली डाल देता हूँ A one two three four five six seven, ठीक है ना। और उसके बाद में बैक जाएंगे और यहाँ पे स्टार्ट पे सिंपली क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ये जो है पैच करना स्टार्ट कर देगा हमारे बूट आईएमजी फाइल को, ठीक है। तो थोड़ा वेट करते हैं। तो यहाँ पे जो है आ, अपनी बूट आईएमजी फाइल जो है पैच हो चुकी है। एज you can see यहाँ पे आ, लिखा भी है कहाँ पे ये स्टोर हुई है स्टोरेज, और यहाँ पे डाउनलोड में जो है ए पैच पैच करके जो है डॉट आईएमजी फाइल जो है स्टोर हो चुकी है हमारे फाइल मैनेजर में, फाइल मैनेजर में, ठीक है। हम सिंपली जाएंगे यहाँ पे फाइल मैनेजर में, बैक जाएंगे, यहाँ पे डाउनलोड में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ए पैच पैच जो है ये आईएमजी वाली फाइल जो है यहाँ पे स्टोर हो चुकी है। इसको जो है आपको कंप्यूटर के थ्रू या लैपटॉप के थ्रू यहाँ पे पीसी के थ्रू यहाँ पे फ्लैश करना है, ठीक है ना। तो चलते पीसी पे, मैं दिखाता हूँ कैसे फ्लैश करना है। सो गाइस हम पीसी पे आ चुके हैं और जो फाइल हमने पैच की थी वो यहाँ पे आपको जो है कंप्यूटर में अपने ले लेनी है, ठीक है ना। उसके बाद में आपके कंप्यूटर में जो है प्लेटफॉर्म टूल भी इंस्टॉल होने चाहिए। अगर नहीं है तो यहाँ पे मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाकर इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है ना। अब इस पैच फाइल को जो है इस प्लेटफॉर्म टूल के अंदर आपको सिंपली पेस्ट कर देना, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है, आपका फ़ोन को जो है फास्ट बूट मोड में बूट कर लेना। सिंपली हम जाएंगे यहाँ पे एडवांस में और यहाँ पे जो है बूट लोडर पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये जो है फास्ट बूट मोड में चला जाएगा। फिर जो है इसको कंप्यू केबल के थ्रू यहाँ पे कनेक्ट कर देना। फिर मैं आपको दिखाता हूँ क्या यहाँ पे टाइप करना है, ठीक है।
तो यहाँ पे फास्ट बूट मोड में ये आ चुका है। उसके बाद में जो है सिंपल इसको हम पीसी से कनेक्ट करने वाले हैं। एज you can see आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी, तो मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ठीक है ना। अब कनेक्ट होने के बाद आपको क्या करना है, प्लेटफॉर्म टूल के अंदर जाना है और यहाँ पे जो है, यहाँ पे आपको टाइप करना है सी एम डी, ठीक है। सी एम डी टाइप करने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको क्या टाइप करना है, फास्ट बूट फ्लैश बूट, फिर स्पेस दे के जो फाइल हमने पैच की थी उसको यहाँ पे ड्रैग कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे ये फाइल हमने जो है पैच की थी, तो इसको सिंपली यहाँ पे ड्रैग कर दूंगा मैं, ठीक है। और यहाँ पे जो है सिंपली हम एंटर प्रेस कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सेंडिंग बूट यहाँ पे कुछ लिखा आ रहा है, ठीक है। तो ये जो है सिंपली सक्सेसफुली हो चुकी है फ्लैश। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है लिखना है फास्ट बूट रिबूट, ठीक है। तो आपका फ़ोन जो है रिबूट हो जाएगा यहाँ पे, एज you can see, ठीक है ना। तो ये रिबूट होना स्टार्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, यहाँ पे केबल से कनेक्टेड है। अब आप सिंपली इसको निकाल सकते हो आराम से। अब हम फ़ोन पे आते हैं, देखते हैं यहाँ पे रूट हुआ है या फिर नहीं ए पैच के थ्रू, ठीक है। गाइस फ़ोन जो है हमारा बूट हो चुका है। अब सिंपली हम इसे अनलॉक करेंगे और जाएंगे यहाँ पे ए पैच के अंदर, देखते हैं यहाँ पे जो है इंस्टॉल हुआ है या फिर नहीं हुआ है। यहाँ पे सिंपली सुपर की यहाँ पे एंटर कर देंगे हम लोग, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमने सुपर की एंटर की थी A one two three four five six seven, यहाँ पे सिंपली ओके प्रेस कर देंगे, ठीक है ना। तो एज you can see यहाँ पे लिखा आ रहा है ये पैच जो है इंस्टॉल है, कर्नल पैच यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है सक्सेसफुली। एंड्रॉयड पैच यहाँ पे इंस्टॉल नहीं है, तो सिंपली यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। So as you can see simply आप यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करोगे, सुपर की डालने के बाद इंस्टॉल पे क्लिक करोगे, यहाँ पे वर्किंग कंडीशन में ये आ चुका है। यहाँ पे आप जो है सिंपली यहाँ पे जाके जो है मॉड्यूल वगैरह फ्लैश कर सकते हो, जो भी आप मैजिक्स में इंस्टॉल करते हो वो सारे यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो। और प्लस पॉइंट यहाँ पे ये है कि यहाँ पे बैंकिंग ऐप यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं देंगे आपको, काफ़ी अच्छे से वर्क करेगा और यहाँ पे रूट डिटेक्ट भी नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये एडवांटेज है ए पैच की। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके घंटी ज़रूर से दबा देना। हम ऐसे वीडियो लाते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।